हेलो दोस्तों, आप लोग कैसे हैं? और मैं आप लोगों से कहा था कि मैं सब सब्जेक्ट का Hindi, physics, chemistry, math, English सबका सेट आप लोग के बीच में उपलब्ध कराऊँगा कि आप लोग के बेहतर से बेहतर एग्ज़ाम की तैयारी हो सके। और जो भी मैं सेट लेके आ रहा हूँ वो आपके लिए बहुत मोस्ट रहेगा। जैसे मैं आज मैंने केमिस्ट्री का सेट आप लोग के बीच में लेकर आया हूँ, ये सत्तर नंबर का मैंने तैयार किया है। और जो भी क्वेश्चन इसमें है वो आप लोगों के लिए बहुत इम्पोर्टेंट है। तो चलिए हम क्वेश्चन को देखते हैं। पहला क्वेश्चन हमारा है, ठोस अवस्था एवं ठोस ठोस की परिभाषा दीजिए। ठीक, ये हमारा आपका पहला लेसन से है। उसके बाद से ठोसों का वर्गीकरण, ये भी पहले लेसन से है। दूसरा चैप्टर है विलयन, तो इसका प्रश्न देख लीजिए आप लोग, विलयन तथा विलयनों के प्रकार। इसमें मोस्ट है हेनरी का नियम। पांचवा है आपका मोलरता, मोललता, मोल प्रभास या मोल अंश। ये आंकिक प्रश्न है जिसको आपको अच्छे से तैयार करना पड़ेगा। इसमें मोलरता ज्ञात करना जाता है, मोललता ज्ञात किया जाता है, मोल प्रभास ज्ञात किया जाता है। तो ये आपके आंकिक प्रश्न है, न्यूमेरिकल से हैं। उसके बाद से राउल्ट का नियम देख रहे हैं आप लोग, राउल्ट का नियम ये भी काफ़ी मोस्ट है आप लोगों के लिए। आदर्श तथा अनादर्श विलयन, इसमें अंतर बताना है आप लोगों को। और क्लोरा क्लारुअस का नियम जो है ये भी आप लोग के लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। इलेक्ट्रॉड, इलेक्ट्रोड और का प्रभाव, तो इसमें डिफरेंट है, तो आप लोग इसके भी देख लीजिएगा। और उसके बाद से है आपका दस नंबर पर जाएगा फेराडे के विद्युत अपघटन का नियम। उसके बाद से ग्यारह नंबर पे आपका है अभिक्रिया की कोटि ज्ञात करने की विधि। बारह नंबर पे है शून्य कोटि, प्रथम कोटि, द्वितीय कोटि। अब देखिए यहाँ पे तीन लिखा गया है, तो आप लोग मिस्टेक मत कीजिएगा। आप इसमें से शून्य कोटि, प्रथम कोटि, द्वितीय कोटि जो भी है, तीनों में से मोस्ट आप याद कर लीजिएगा शून्य कोटि और प्रथम कोटि अभिक्रिया, ये बहुत मोस्ट रहेगा। ठीक, उसके बाद है अभिक्रिया की आणविकता अधिशोषण के प्रकार। और उसके बाद हम आ जाएंगे चौदह नंबर पे, उत्प्रेरक क्लोराइड पेप्टीकरण टिंडल प्रभाव ब्राउनी की गति। अब देखिए ध्यान दीजिएगा, ये आपके क्वेश्चन बैंक जो होगा या क्वेश्चन बैंक जो आप पढ़ते हो उसमें ये लगभग लाइन बाई लाइन देता है चार पांच करके, उसमें उत्प्रेरक क्लोराइड पेप्टीकरण टिंडल। तो इसमें देखिए ध्यान दीजिएगा, उत्प्रेरक जो है, उत्प्रेरक और ये वाला पेप्टीकरण ये मोस्ट है। ठीक है, तो आप सबसे ज़्यादा और एक इसमें ब्राउनी का गति, इसको ध्यान से पढ़िएगा। और हार्डी सुलजे का जो नियम है इसे तो आप बेहतर से बेहतर इसको समझ लीजिएगा। हैबर विधि द्वारा अमोनिया का निर्माण।
ऑस्टवाल्ड विधि द्वारा नाइट्रिक अम्ल का निर्माण, इन प्रयोगशाला विधि समझिएगा, प्रयोगशाला विधि हर साल के पेपर में दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन पूछता है, इसलिए मैं भी आप लोग को क्वेश्चन लाया हूँ उससे रिलेटेड प्रयोगशाला विधि से, जो आपके लिए बहुत मोस्ट इम्पोर्टेंट रहेगा। और उसके बाद देखते हैं अठारह नंबर दिया क्लोरीन बनाने की विधि, यानी ये भी प्रयोगशाला विधि है, ठीक। तो आप इसको अच्छे से पढ़िएगा, इसलिए अच्छे से पढ़िएगा कि ताकि आपका नंबर कटे नहीं। और दूसरा चीज़, चित्र का वर्गीकरण जरूर कीजिएगा, चित्र बनाएंगे तभी आपको पूरा नंबर मिलेगा। डी ब्लॉक ई ब्लॉक के तत्व से तीन क्वेश्चन करेगा आपसे, ठीक, तीन क्वेश्चन करेगा। जैसे ये I P C name वगैरह से रिलेटेड भी आता है, उसको भी आप ध्यान से देख लीजिएगा। उपसहसंयोजन यौगिक या लिगेंड, इसमें लिगेंड तो हम उतना ज़्यादा नहीं कहेंगे, लेकिन उपसहसंयोजन यौगिक जो है ये आपके लिए काफ़ी मोस्ट है। जैसे यहाँ पे देख लीजिएगा, हेलो एल्केन वुटर्ज फिटिंग अभिक्रिया। अब इसमें वुटर्ज फिटिंग अभिक्रिया को तो हमको लगता है कि ये बहुत मोस्ट है, ठीक है, तो आप लोग ज़्यादातर फोकस कीजिएगा इस पर। और उसके बाद से 22 नंबर पे एस एन तथा एस एन टू की अभिक्रिया, तो ये उतना ज़्यादा मोस्ट नहीं रहेगा, फिर भी इसको आपको समझना पड़ता है बना के S one S N two की अभिक्रिया को, तो इसको आप अच्छे से समझ लीजिएगा। उसके बाद दिया है एल्कोहल प्राथमिक, द्वितीय एवं तृतीयक एल्कोहल में विभेद। अब इन तीनों में से विभेद आपको याद करना है, ठीक है। तो विभेद अगर आप एक को समझ लीजिए, समझ लेते हैं तो विभेद आप उसका अपोजिट कर सकते हैं, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं होगा आपको। और उसके बाद देखिए डाई एथिल ईथर बनाने की विधि जो है ये भी आपके लिए मोस्ट है, तो ये भी प्रयोगशाला विधि है, तो इसको आप ध्यान से पढ़िएगा। और सीमित अभिक्रिया फार्मिक अम्ल, ठीक, ध्यान दीजिएगा, सीमित अभिक्रिया जो है ये आपका सबसे लास्ट प्रश्न करके आता है, उसमें आप लगभग मान के चलिए चार या पाँच लाइन में इसका जवाब देना होता है, एक उदाहरण भी लिख सकते हो आप, ठीक है, तो इसको वहाँ से पढ़ लीजिएगा। उसके बाद से एथिल एमीन बनाने की विधि, तो ये भी आपका प्रयोगशाला विधि है, इसलिए मैं प्रयोगशाला विधि हर साल मोस्ट रहता है पेपर के लिए, तो इसलिए मैं काफ़ी ज़्यादा उससे प्रश्न लिया हूँ। और लास्ट जो मेरा प्रश्न है, एमिनो अम्ल, प्रोटीन, एंजाइम तथा डीएनए तथा आरएनए। एमिनो अम्ल थोड़ा सा बेसिक चीज़ है, इसको पढ़ लीजिएगा। प्रोटीन आपको वैसे भी हर बच्चा को पता होगा तो प्रोटीन क्या होता है, एंजाइम कहाँ पाया जाता है शरीर में, प्रोटीन किस तरह से मिलता है, तथा डीएनए और आरएनए तो आपको बताना नहीं है, तो आप छोटे क्लासों से पढ़ रहे जैसे नाइन्थ टेंथ से ही पढ़ना, इस इन चीज़ों के बारे में आपको नॉलेज मिलना शुरू हो जाता है। तो यही कुछ प्रश्न था हमारा जो हमने आपके बीच में लाया है, और आप लोग ध्यान दीजिएगा। मैं आपको फिर से दोबारा दिखा दे रहा हूँ।
ठीक, तो आप लोगों से मैं यही उम्मीद करूँगा कि आप लोग को यह अच्छे समझ में आ, आया होगा कैसे याद करना है, कैसे इसको तैयार करना है। और काफ़ी समय मत दीजिएगा। देखिए जो चीज़ है आप आंकिक प्रश्न पे समय दीजिएगा, जैसे समीकरण संतुलित करने पर दीजिएगा कि वो समीकरण संतुलित अगर आ जाएगा तो आप केमिस्ट्री के एक बेहतर स्टूडेंट माने जाएँगे। ठीक है, क्योंकि अगर वो नहीं आता तो आप नॉलेज। तो आशा करता हूँ कि ये आपको जो भी मैंने प्रश्न तैयार किए हैं ये आपके लिए काफ़ी सफलता प्रदान करने वाला है पेपर में। और मैं उम्मीद रखता हूँ कि आप लोग को पसंद आएगा। आप लोग मेरा सपोर्ट करें कि मैं आप लोग के लिए और ज़्यादा प्रश्न अलग सब्जेक्ट से तैयार करके लाऊं और आपके आपके बीच में इसको जाहिर करूं और आप आपको लगे कि यहाँ सर ने जो भी दिया है हम लोग के लिए बेस्ट दिया है। तभी तो आप बोलोगे Study का मतलब सुमित सर, नाम याद रखिएगा, भूलिएगा मत। जय हिंद दोस्तों, फिर मिलते हैं कुछ पल बाद दूसरे सब्जेक्ट के साथ, कुछ पल बाद। जय हिंद।